हाँ तो नमस्कार जी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया होंगे। और आप सभी की परेशानी क्या है मैं सब समझता हूँ। गुरुजी Sanskrit है ना, मैथ के बाद अगर कोई परेशानी है तो वो आपका Sanskrit है। और मैं आपको सच कहता हूँ कि मैथ में अगर एक चैप्टर पढ़ने में हम जितना दिमाग लगाते हैं ना, उतना दिमाग अगर पूरे Sanskrit में लगा दिया जाए तो Sanskrit में आप लगभग नब्बे से पंचानवे नंबर ला सकते हैं। हम पूरे फिजिक्स को, पूरे केमिस्ट्री को पढ़ते हैं, लेकिन आपको पता होगा कि पूरे फिजिक्स से दो अंक के प्रश्न आठ नंबर के आते हैं, केमिस्ट्री के आठ नंबर के आते हैं। लेकिन अगर आप Sanskrit की बात करते हो तो Sanskrit में कुछ ऐसे है ना, कुछ अनुवाद हैं जिसको पढ़ के छह नंबर ला सकते हैं। पत्र लेखन में आपके आठ नंबर हैं, समझ लीजिए। तो हम लोग है ना फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए तो खूब मरते हैं, लेकिन हम Sanskrit के लिए नहीं मरते हैं, जबकि रिजल्ट आपका यही बनाता है। कहते हैं जी कि अगर कुछ नहीं भी पढ़े हैं तो कोई बात नहीं है, कुछ नहीं भी पढ़े हैं तो कोई बात नहीं है। Sanskrit व्याकरण का जो भी परेशानी था उन सभी का हमने इलाज लाया, बहुत बढ़िया। सर क्या होगा, ऐसे पंचानवे प्रतिशत अंक आपको यहाँ पर आएंगे, पंचानवे प्रतिशत से भी अधिक अंक अगर आपके अंदर है क्षमता तो रिजल्ट Sanskrit ही बनाता है। मैं सच कहता हूँ Sanskrit ही बनाता है। मैंने कई बार syllabus समझाया है, एक बार मैं आपको फिर से syllabus समझा देता हूँ और Sanskrit में क्या चीज़ खास है मैं आपको बता देता हूँ। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं Sanskrit के बारे में। कुछ चाहते हैं जी कि हमारे बुक में, हमारा अगर मैं, मैं अगर बात करता हूँ सबसे पहले सब्जेक्ट ना, इसके objective पोर्शन की, कि Sanskrit में objective गुरुजी कैसे पंचानवे आएगा, क्या सर लंबा लंबा खाली छोड़ते हैं कि सही में आएगा, कैसे आएगा, ध्यान दीजिए। कहते हैं जी कि हमारे बुक से चालीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बोलो हाँ या ना। और बुक के क्वेश्चन इतने आसान होते हैं कि अगर आप उसको एक बार, दो बार, तीन बार देख लेते हैं ना, तो आपका एक भी क्वेश्चन मिस्टेक नहीं हो सकता है बुक का, क्योंकि क्योंकि बहुत आसान होता है। और व्याकरण से आते हैं साठ नंबर, है ना, ये है ना, ये फिगर कभी पैंतालीस और ये कभी कभी पचपन हो जाता है, ठीक है। हम एकदम रफली मान के चलते हैं कि चालीस क्वेश्चन अगर बुक से आएगा और साठ क्वेश्चन व्याकरण से। अब आप बोलोगे सर साठ क्वेश्चन व्याकरण से आएगा, सर हम कैसे बनाएंगे? मेरा बच्चा समझो, साठ क्वेश्चन आएगा, आपको साठ थोड़ी बनाना है, आपको तो टोटल मिला करके पचास बनाना है, पचास है ना, आपको टोटल पचास बनाना है। चलिए अब बात करते हैं सब्जेक्टिव की। सब्जेक्टिव का हमारा syllabus क्या है? सब्जेक्टिव syllabus यही है हमारा कि हमारा गद्यांश तेरह नंबर का आता है, ठीक है ना, तेरह नंबर का सोच लीजिए। यानी अगर, अगर आप पूरा ध्यान दीजिए, आप, आपका रिजल्ट खाली फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और हिंदी से नहीं बन, है ना बनता है, Sanskrit भी है उसमें। अगर आप पूरा फिजिक्स पढ़ते हैं ना, पूरा फिजिक्स, तो आठ नंबर और प्लस में छह, चौदह नंबर का हमारा पूरा फिजिक्स है, पूरा फिजिक्स है। आप अपने दिल से पूछो कि जितना टाइम आपने फिजिक्स को पढ़ने में लगाया, पूरे फिजिक्स को पढ़ने में पूरा है ना, पूरा अगर आप केमिस्ट्री पढ़ते हो ना, पूरा केमिस्ट्री, तो पूरा केमिस्ट्री वाले सेक्शन में सब्जेक्टिव पार्ट में मात्र चौदह नंबर है, तेरह नंबर है। सब्जेक्टिव पार्ट में मात्र तेरह नंबर है पूरा केमिस्ट्री से। आपने जितना केमिस्ट्री को पढ़ने में टाइम दिया, क्या आपने उतना टाइम गद्यांश को बनाने में दिया? हाँ या ना बोलो, दिया आपने, ठीक है ना।
अब बोलो, नहीं सर, गद्यांश तो हल्का है सर, दो मिनट में हो जाएगा। दो मिनट में नहीं होता है, इसकी भी प्रैक्टिस करनी पड़ती है। कहते हैं जी, गद्यांश से तेरह नंबर का पत्र लेखन देखो, आठ नंबर का है। आठ नंबर का पत्र लेखन है, पूरा बायोलॉजी के दो अंक के प्रश्न को पढ़ेंगे तो आठ नंबर आएगा। यहाँ पर सिर्फ़ दो पत्र आपको बनाने एग्ज़ाम में आठ नंबर यहाँ से आ जाएँगे। ठीक है ना? और कहते हैं जी प्रश्न और उत्तर, देखो सोलह नंबर का है, यानी पूरा फिजिक्स और केमिस्ट्री अगर दोनों पढ़ लेते हैं या फिर आप पूरा सिविक्स पढ़ोगे तो कितने क्वेश्चन आते हैं? पूरे सिविक्स में आपको मात्र दो क्वेश्चन बनाने के लिए आता है, दो नंबर वाले, चार नंबर, ठीक है ना? चार नंबर, या फिर तीन क्वेश्चन आते हैं, तीन क्वेश्चन, सॉरी, तीन क्वेश्चन, छह नंबर। अब देखो यहाँ पर छह नंबर है पूरा सिविक्स से, पूरा इकोनॉमिक्स अगर पढ़ेंगे तो दो, है ना, आपका जो सब्जेक्टिव है मात्र बहुत कम नंबर है, लेकिन यहाँ देखो आपके सोलह नंबर है, सोलह नंबर है और एक एक नंबर मिलकर टोटल नंबर जुड़ता है। ऐसा नहीं कि ये सिर्फ़ Science से या फिर मैथ से या हिंदी से लोग टॉप करते नहीं, सबको जोड़ेंगे तभी आप टॉपर बन सकते हैं। अनुच्छेद आता है सात नंबर का, अनुवाद आता है छह नंबर का। मैंने अनुच्छेद में आपको आठ दिया है, आठ में से एक आपके एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट रहेगा, पक्का रहेगा, आप उसको अच्छे से पढ़ लेना। अनुवाद प्यारे बच्चों मैंने जितना दिया उसको पढ़ना, वहाँ से लगभग चार रहेंगे और दो अनुवाद आपको अपने से भी बना लेना है, ठीक है ना। तो ये आपके लिए है सब्जेक्टिव मॉड्यूल, देख लीजिएगा। गद्यांश तेरह का आता है, अनु ना, अनुच्छेद सात नंबर का आता है, अनुवाद छह नंबर का आता है, है ना, आपका पत्र लेखन आठ नंबर का और प्रश्न उत्तर सोलह नंबर का, क्योंकि मेरी अगली वीडियोस जो आने वाली है वो हिंदी और Sanskrit पर ही ज्यादा फोकस करने वाले हैं, ठीक है। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे समझिए, है ना सर, objective पचास में पचास कैसे लाएँ? बच्चों का डिमांड होता है गुरुजी objective Sanskrit में पचास बटा पचास कैसे लाएँ? बच्चों देखो, हम चैप्टर ना, हम लोग मॉडल सेट लगाते हैं, ये बात सही है, हम लोग मॉडल सेट लगाते हैं, ये बात सही है, लेकिन प्यारे बच्चों रिजल्ट आपका ये मॉडल सेट लगाने से भी नहीं आएगा। तो सर कहाँ से आएगा बताओ? मॉडल सेट लगाने से भी आपका रिजल्ट नहीं आएगा, तो बताओ कहाँ से आएगा? आप चैप्टर वाइज क्वेश्चन को पढ़िए। मैंने पढ़ाया है Sanskrit के, मैं इस वीडियो के नीचे लिंक दे दूँगा, वहाँ से आपका objective पूरा ठीक हो जाएगा। अगर आप चैप्टर वाइज पढ़ लेते हो ना बुक का, 40 में 40, मैं सच कह रहा हूँ, और बहुत सारे बच्चे जो मुझसे पढ़े हैं उनको पता होगा कि गुरुजी 40 बटा चालीस कैसे आता है। बुक में आपका 40 बटा चालीस नंबर आएगा, एक नंबर नहीं कर सकता है। कर्मवीर कौन था, अलससाला में कितने आलसी थे, है ना, विद्यापति क्या मतलब किस भाषा के कवि हैं, ये सब क्वेश्चन रहता है जो कि बहुत इजी हिंदी की तरह होता है, सेम टू सेम। और यहाँ से व्याकरण पोर्शन से आता है, आपको लाना है दस नंबर, मात्र दस नंबर, साठ क्वेश्चन में दस नंबर लाना है। सर ये दस नंबर भी कैसे आएगा बताओ तो, अब वही तो इस वीडियो में बताऊँगा मैं कि दस नंबर वो कहाँ से आएगा बच्चों, ठीक है ना। तो चालीस और दस पचास, पचास बटा पचास अगर आप यहाँ से लेकर आ जाते हैं, यहाँ से objective वाले सेक्शन से मैं, है ना, पचास बटा पचास, मैं सिर्फ objective वाले सेक्शन की बात कर रहा हूँ यहाँ पर पचास बटा पचास। अब यहाँ पर आकर के मैंने सब कुछ सिखाया है, आपको गद्यांश लिखना सिखाया है, अगर आप मुझे बोलोगे तो मैं एक बार फिर से सिखा दूँगा, गद्यांश लिखना फिर से सिखा दूँगा, अनुच्छेद में फिर से बता दूँगा, अनुवाद भी फिर से बता दूँगा, सब कुछ मैं फिर से वीडियोस बना दूँगा। लेकिन आप मुझसे बोलो तो आप कॉल करके कहते हो सर फिजिक्स नहीं पढ़ाओगे। अरे बच्चा अपने पर विश्वास करो, दो तीन सौ क्वेश्चन में चार क्वेश्चन बनाना है आपको एग्जाम में, यहाँ पर फोकस करो, यहाँ से नंबर आने वाले बहुत ज्यादा। फिजिक्स आपने जितना पढ़ा है काफी है, केमिस्ट्री जितना पढ़ा है काफी है, हिस्ट्री ज्योग्राफी सब काफी है। आप यहाँ फोकस करो और आपको अगर अच्छा रिजल्ट बनाना है तो।
आगे हमारा क्या आता है, आगे ध्यान दीजिएगा, कहते हैं जी कि सर ये दस नंबर कहाँ से आएगा, ये दस नंबर कहाँ से आते हैं, देखो संधि से आते हैं, प्रत्यय है ना, संधि के बाद उपसर्ग से आते हैं, प्रत्यय से आते हैं। सर पता है ये जो है ना आपके एग्जाम प्रत्यय, प्रत्यय पिछले बार दोनों पाली से मिलाकर तेरह प्रत्यय पूछा गया है, तेरह प्रत्यय, तेरह नंबर तो सिर्फ दोनों पाली से, लगभग एक एक पाली में छह क्वेश्चन तो सिर्फ प्रत्यय से हैं, छह क्वेश्चन लगभग छह से सात क्वेश्चन सिर्फ प्रत्यय से पूछे गए हैं। उसके बाद चौथे नंबर में है ना, सॉरी है ना, प्रत्यय यहाँ पर लिखा, अरे प्रत्यय दो बार लिख दिया है ना, संधि हो गया, उपसर्ग हो गया, प्रत्यय हो गया, प्रत्यय दो बार नहीं होगा सॉरी, उसके बाद कारक हो गया, लकार हो गया, और क्या हो गया, समास हो गया, है ना, समास हो गया। ध्यान दीजिएगा गुरुजी, कारक से भी क्वेश्चन अच्छे आते हैं, कारक में कौन सी विभक्ति है पूछा था, लकार से बहुत आते हैं, किसमें लट लकार है, कौन सा लंग लकार है, और यहाँ पर छह नंबर में समास आएगा, सॉरी बच्चा छह है, तो छह चैप्टर ही है Sanskrit में जहां से आपके नंबर पूछे जाते हैं, है ना, अधिक से अधिक प्रश्न पूछे जाते हैं, छह नंबर है ना, छह चैप्टर। गुरुजी ये है ना, इन छह चैप्टर को आप पढ़ा दीजिए। आपके मन में ये आता होगा सर छह को पढ़ा दीजिए, बच्चा जी मैं कहता हूँ आपके पास वो टाइम नहीं रहा कि आप एक एक प्रश्न को पढ़ोगे, तो सर क्या दिमाग लगाया आप बताइए तो। आ जाओ बच्चों मैं बता रहा हूँ आपके लिए मैंने क्या दिमाग लगाया है ना, मैंने आपको दिया क्या छह चैप्टर का है ना, टोटल छह चैप्टर का मैंने एक ही जगह बना करके आपको नोट्स दे दिया है, एक ही जगह बना करके छह चैप्टर का नोट्स ध्यान से देखिएगा। ये वाला बल्ब जला दो बच्चा, है ना, छह चैप्टर का नोट्स आपके सामने, जितने भी क्वेश्चन सर नोट्स में क्या दिया, आप बहुत विद्वान, अरे मैं कोई विद्वान विद्वान नहीं हूं, मैंने छह चैप्टर में क्या क्या पता है आपको, मैंने छह चैप्टर में क्या किया कि जितने भी प्रश्न बोर्ड द्वारा पूछे गए हैं, अभी तक में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं, अगर आप उन प्रश्नों को पढ़ लेते हैं तो आपका एग्जाम में दस नहीं लगभग पच्चीस से तीस क्वेश्चन बन जाएगा। सर कैसे बताइए? देखो बच्चों मैंने यहाँ लिखा है कि यह नोट्स Disha Online Classes के द्वारा तैयार किया गया है, आपकी परीक्षा में लगभग 25 से 30 अंक यहाँ से आएंगे। इन प्रश्नों को अच्छे से पढ़कर प्रैक्टिस कर लीजिए। आपको दो नोट्स मिलेंगे जिनमें से एक में आंसर लगा रहेगा और एक बिना आंसर वाला होगा। पहले आंसर वाला पढ़ लीजिएगा और फिर बिना आंसर वाला प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो पहले हम देंगे जिसमें आंसर रहेगा, है ना, उसको आप पहले पढ़ लीजिएगा, फिर बिना आंसर वाला देंगे तो अपने से उसको बनाइएगा, ठीक है ना। देखिए क्या क्या है इसमें, तो इस नोट्स में प्यारे बच्चों मैंने आपके लिए क्या लगाया है, लाया संधि, उपसर्ग, प्रत्यय, शब्द रूप, कारक और समास, है ना। शब्द रूप को ही लकार बोलते हैं। छह में से छह चैप्टर आपके सामने यहाँ पर है, देखो है ना, जो जो क्वेश्चन पूछा गया है सारा आपके सामने है। अभी तक के एग्जाम में जो जो पूछा गया है और जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इसका गेस क्वेश्चन आपके सामने, ध्यान दीजिए। जैसे यहां से मैं शुरू करता हूं, संधि से, है ना, संधि से। तो जो जो क्वेश्चन पूछा गया एकदम आसान आसान क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं, बस आपको इसको पढ़ करके एक बार अच्छे से देख लेना है। जो जो क्वेश्चन नहीं बनेगा सबका आंसर इसमें लिखा गया है। मैं आपको अभी, है ना, मैंने अभी आपको बोला था कि सर पता है प्रत्यय से इतने क्वेश्चन पूछे हैं, सर कहाँ पूछा है दिखाइए, तो आपके मन में सवाल आता होगा सर दिखाइए तो, रुको मैं दिखाता हूँ। हर चैप्टर में तीस पैंतीस क्वेश्चन करके मैंने दिया। देखो यहाँ से प्रत्यय शुरू हो रहा है, प्रत्यय यहाँ से स्टार्ट है, मैं दिखा रहा हूँ प्रत्यय का क्वेश्चन। देखो यहाँ पर पहला क्वेश्चन देखिए, पहला पहला फ़र्स्ट वाला, मथ जोड़ कत्वा से बना का है ना? तो यह है पहला दो बाईस में एक क्वेश्चन, इसको मैच कर लीजिए किताब से कहीं पर अगर आपके पास बुक है तो। फिर दूसरा देखिए, दूसरा, एक के बाद दूसरा, सर्वदा में कौन सा है? सर्वदा में दा प्रत्यय है, हम खूब पढ़ाए हैं। दूसरा हो गया, दूसरा के बाद देखिए फिर तीसरा दिखाते हैं। फिर देखिए रजकह रजकह है ना, का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? रजिका हो जाएगा, है ना, रजकी हो जाएगा, तीसरा हो गया ना। फिर देखिए कीम जोड़ तरल से क्या बनेगा? चौथा हो गया। चौथा के बाद फिर देखिए पांचवा पूछा गया है, पांचवा के बाद फिर देखिए, है ना, छठा पूछा गया है, छठा के बाद और देखिए जो पिछले बार पूछा गया सात, पिछले साल पूछा गया सात, दो हज़ार बाईस लिखा है ना सब में, सात, सात के बाद इधर आइए, सात और सात के बाद इधर इस साइड आइए, इस साइड में देखिए यहाँ से सात के बाद यहाँ से तुमुन् पड़ते थे ना, आठ हो गया, आठ के बाद राघव में नौ, नौ के बाद देखिए है ना, फिर यहाँ से पूछा गया दस, दस के बाद फिर देखिए ग्यारह, ग्यारह के बाद बारह, और बारह के बाद फिर देख लीजिए है ना, बारह के बाद क्या है तेरह, है ना, तेरह और भी है क्या जी, तेरह के बाद देखिए चौदह, चौदह के बाद देखिए पंद्रह, बाबा रे बाबा, पंद्रह क्वेश्चन दो हज़ार बाईस में पूछे गए यहाँ से, पंद्रह क्वेश्चन सिर्फ प्रत्यय से। आप सोच के देखो पंद्रह क्वेश्चन अगर यहाँ से प्रत्यय से पूछे गए, एक क्वेश्चन यहाँ भी है मुझे लग रहा है सोलह क्वेश्चन है ना, सोलह क्वेश्चन पूछे गए हैं। मुझे तो अपने आप में विश्वास नहीं हो रहा, मुझे अपने आप में शक होने लगा है कि सोलह क्वेश्चन पूछा गया है <laughs> प्रत्यय से, मुझे अपने आप में शक होने लगा, ठीक है ना। लेकिन हाँ सही में प्यारे बच्चों इतने क्वेश्चन प्रत्यय से पूछे गए हैं, आप देख लो, है ना। तो आपको क्या करना है कि ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना, इस पीडीएफ में आपको छह है ना, छह में से छह चीज है, छह में से छह चीजें जो आपको है ना व्हाट्सअप क्लास में हम डाल देते हैं, जो व्हाट्सअप पर एप्लीकेशन पर जो बच्चे जुड़े हैं सबको मैं डाल देता हूं। आप बस इतना पढ़ के जाना है, कुछ नहीं, इतना क्वेश्चन पढ़ लीजिए सर कितना नंबर आएगा। देखो पूछे तो जाएंगे यहाँ से पच्चीस से तीस, पूछे जाएंगे आपके लिए पच्चीस से तीस, कितने पूछे जाएंगे बताओ, पच्चीस से तीस। लेकिन आपको एग्जाम में कितना बनाना है, एग्जाम में बच्चों रिस्क ज्यादा नहीं लेना, दस क्वेश्चन यहां से दस ही बनाना है, और बाकी चालीस कहां से बनाएंगे सर, चालीस बराबर चालीस, चालीस में चालीस हमको बनाना है, चालीस में चालीस बुक से बनाना है। तो यहां से आपके पचास बटा पचास आपका Sanskrit में आ जाएगा, यहां से बुक्स है ना, बुक है ना, ये वाला पोर्शन ऑब्जेक्टिव वाला। और सब्जेक्टिव वाले पोर्शन में देखिए, सब्जेक्टिव वाले पोर्शन में क्या करना है आपको, गद्यांश बनाने के लिए अच्छा से सीखना है। गद्यांश तेरह नंबर का आता है, एक नंबर नहीं कट सकता, क्यों कटेगा गद्यांश में, एक नंबर गद्यांश में नहीं कटता है, ये ना, एक नंबर भी, चलो बस इसको बंद करो लाइट, है ना। फिर दूसरा देखिए गद्यांश के बाद क्या आता है, अनुच्छेद, क्या आता है अनुच्छेद। अनुच्छेद में देखिए सात नंबर का ये है ना, एक नंबर कट जाएगा, छह आएगा, है ना। उसके बाद देखिए आपका क्या आता है पत्र लेखन, पत्र लेखन आठ नंबर का है, दो नंबर कट जाएगा, मान लीजिए पत्र लेखन में छह नंबर आएगा। उसके बाद क्या आता है हमारा, उसके बाद आता है हमारा अनुवाद, अनुवाद छह नंबर का है, चलो एक ठो गलती कर देते हैं, पांच आ जाएगा, है ना। उसके बाद क्या आता है आपका, आपका बुक का प्रश्न और उत्तर। प्यारे बच्चों बुक का प्रश्न उत्तर इतना इजी होता है, मैं दो वीडियो में करा दूंगा प्रश्न और उत्तर बुक का पूरा, मैं दो वीडियो में करा दूंगा। साठ ही क्वेश्चन है लगभग, साठ ही क्वेश्चन में से आपके एग्जाम में बत्तीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सोलह क्वेश्चन पहली पाली में, सोलह क्वेश्चन दूसरी पाली में, साठ ही क्वेश्चन पढ़ना है, है ना। अगर यहाँ पर मैं बात करता हूँ सोलह में से अगर मान लो कि है ना दो नंबर कट गया, चार नंबर कट गया, हटाओ, बचा कितना बारह, है ना। अब इसको जोड़ के देखो बारह, तेरह और छह उन्नीस, है ना, पच्चीस, पांच तीस और बयालीस। देखो बयालीस हुआ यहाँ पर, और उधर कितना था हमारा पचास, पचास और बयालीस अगर हम अच्छा जोड़ते हैं, आप ही जोड़ के बताइए कमेंट बॉक्स में कितना हुआ।
ठीक है, ये नंबर बनाता है, ये नंबर है ना। टोटल रिजल्ट कैसे बनता है, टोटल रिजल्ट कैसे बनता है गुरुजी, रोड है ना, रिजल्ट बनता है। मान लो मैथ में, मैथ सेक्शन में सर हमारा नब्बे नंबर आ गया ना, नब्बे नंबर आ गया है ना। एसएसटी बच्चों आपका चालीस ऑब्जेक्टिव सही हो जाता है, बीस नंबर स्कूल से मिल जाता है, चालीस और बीस साठ हो गया, नए सर बीस उन्नीस मिलता है ना, उनसठ हो गया। और वहाँ चालीस में अगर आप लिख करके पच्चीस नंबर भी लाते हैं, पच्चीस नंबर, तो यहाँ पर हो गया चौरासी, एट्टी फोर, एट्टी फोर। हम इतने लिखेंगे, ज़्यादा मत लिखेंगे ना। Science में भी लगभग यही आएगा, Science में भी आपका एट्टी फोर आ गया है ना। हिंदी, हिंदी मेरा बच्चा, हिंदी, हिंदी कहते हैं कि हिंदी मुझे लेके चलो कम से कम पंचानवे, पंचानवे लेके चलो, है ना। Sanskrit कहता है कम से कम तो नब्बे लेके चलो मुझे, चलो भाई नब्बे लेके चलते हैं। कहते हैं गुरुजी चार चार आठ पाँच तेरह हासिल रहा, एक, एक हासिल है बच्चों, एक दो तीन चार पाँच, है ना, पाँच नौ पचे पैंतालीस हो गया, एक कम था चवालीस हो गया है देखो फोर फोर थ्री, चार सौ तैंतालीस, चार सौ तैंतालीस अंक। देखो क्या मैंने ज़्यादा जोड़ा है? नहीं सर, एसएसटी में चौरासी नंबर जोड़ा है, क्यों इसमें अधिक नहीं हो सकता है? क्यों पच्चीस नंबर होगा चालीस में? हमने पूरा काट के बताया चौरासी नंबर। अगर आप इसको बढ़ाओगे बच्चे, थोड़ा सा मेहनत करोगे तो मैं जो कहता हूं 450, मैं प्यारे बच्चों ऐसे हवाई बात नहीं करता हूं, अगर आपके अंदर दम है तो आप ला सकते हो, ठीक है। अरे कम भी अगर ना, कम से कम देखो, अगर आप थोड़े भी मेहनती हो ना तो 400 से कम अंक नहीं आ सकता है, बस याद रखना बच्चों इस चीज को, है ना। आप बस अच्छा पढ़ने वाले स्टूडेंट हो, आपका नंबर आएगा। अब देखिए इसके बाद जब आप इसको Sanskrit यहाँ से प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो आपको ये वाला नोट्स दे दिया जाएगा। इसमें देखिए आंसर कहीं नहीं लगा है, इसमें आंसर कहीं नहीं लगा है। अपने मोबाइल फोन में आप अपने से बनाना और फिर उसका आंसर मैच करके देखना बच्चों कितना आपका सही होता है। अगर आपको दो बार तीन बार ऐसा कर लेते हैं तो आपका यहाँ से व्याकरण सही हो जाएगा और जाके एग्जाम में आपको दस ही क्वेश्चन बनाना आराम से बन जाएगा। गुरुजी ये नोट्स कैसे मिलेगा? तो ये नोट्स देखिए, जो लोग हमारे व्हाट्सएप पर जुड़े हैं उसको कुछ नहीं करना है, आप जाइए आराम से, व्हाट्सएप पर आपको मिल जाएगा, टाइम से आप टेंशन मत लीजिए। एप्लीकेशन पर अगर आप हमसे, है ना, कभी भी अगर आप मुझे फी जमा किए हैं, कभी भी अगर आप दिए हैं, मैंने क्या बोला, जीवन में एक बार फी तो मैं लूंगा दो सौ इक्यावन रुपये, एक बार फीस तो लूंगा, लेकिन बच्चों अभी क्या है ना, इसमें चालीस परसेंट हम और छोड़ दिया, एग्जाम करीब आ गया चालीस परसेंट, ठीक है ना। तो अभी ये मात्र एक सौ इक्यावन रुपए में आप हमारा सारा नोट्स ले सकते हैं। सारा का मतलब सारा, फुल नोट्स आपको मिलेगा, फुल नोट्स। मैंने कल दिया गेस्ट, गेस्ट क्वेश्चन भी इसी में, ये वाला सब कुछ इसी में, मतलब कि एक बार फीस हम लेते हैं, अगर हम दो बार तीन बार आपको एक ही चीज के लिए पैसा लें तो आप मुझे बोल सकते हैं, एक ही बार हम फीस लेते हैं, ठीक है ना। तो जो लोग नहीं जुड़े हैं प्यारे बच्चों फटाफट से जुड़ जाना। एक नंबर हमारा क्या था, बासठ जीरो तेरह बीस पाँच सौ अंठानवे, इस पर कॉल वगैरह कर लेना, या फिर बच्चा जी कहते हैं seven seven double zero eight seven nine four five three, इस पर कॉल कर लेना, या फिर और भी कोई नंबर है ना, बिरासी बावन क्या है इकसठ डबल जीरो तैंतीस, देखना ये वाला नंबर, हाँ ठीक है, ये वाला नंबर है ना, हाँ बिरासी बावन, चलो बावन, बिरासी बावन इकसठ है ना, इस पर भी कॉल करके आप कह सकते हैं बिरासी बावन इकसठ डबल जीरो तैंतीस, ये तीन नंबर है जी हमारे पास, है ना। बासठ जीरो तेरह, ये तेरह है और बीस पाँच सौ अंठानवे, किसी पर भी कॉल करें। अभी ये ऑफर चल रहा है, तीन दिनों तक है, एक सौ इक्यावन रुपये। अब आपके पास दो दिन बचे हैं, फटाफट से ले लें। जो लोग पहले पेमेंट कर चुके हैं आपको कहीं फिर से पेमेंट नहीं करना है, मेरे नाम से कहीं पर भी नहीं, आपको मिल जाएगा जी, ठीक है ना। तो ये हमारा छोटा सा प्रयास आपको कैसा लगा मुझे जरूर बताना। और मैं अब अधिकांश वीडियो बच्चों हिंदी Sanskrit वगैरह, ठीक है ना, हिंदी Sanskrit नॉन हिंदी, है ना, हिंदी और प्लस में Sanskrit और प्लस में नॉन हिंदी, है ना। नॉन हिंदी की वीडियो लेकर के मैं अधिक से अधिक आऊँगा, क्योंकि यही आपका नंबर है बच्चों ना, क्योंकि आप लोग स्टार्टिंग से मैथ वगैरह तो शुरू से ही पढ़ रहे हैं, मैंने मैथ की बहुत चीज़ें ली। और हाँ सर, मैथ में हम क्या करने वाले हैं, मैथ में हम जितना गेस्ट क्वेश्चन दिए उसका सिर्फ सॉल्व करा देंगे, गेस क्वेश्चन का सॉल्व करा देंगे, जितना क्वेश्चन मैंने गेस दिया है गेस का सॉल्व करा देंगे, बाकी आप लोग खुद कीजिए। बोले सर Science जो दी है उसका आंसर कहाँ मिलेगा? बाबू अभी आप आंसर मांग रहे हैं, अब आपका एग्जाम आठ दस दिन बचा है, तो आप एकदम निश्चिंत हो जाइए कि आप परीक्षा वाला दिन भी बोलिएगा कि सर ये जो क्वेश्चन फंसा है इसका आंसर कहाँ है। अब बताइए, अब आठ दस दिन बचा है, अपने से लिखिए ना। जब बच्चा कॉल करके बोलता है कि सर आपका सब जो गेस्ट क्वेश्चन दिया हम सब बना लेते हैं, तो मन खुश हो जाता है। तो अपने से आप कोशिश कीजिए, ठीक है ना। लव you जी, मेरा प्रयास आपको कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट जरूर कीजिए। धन्यवाद।